Now students, acid bases and salts class tenth में लेते हैं next activity, that is activity 2.6। Okay बच्चों, देखते हैं इस एक्टिविटी में क्या होता है। अब देखिए, इस एक्टिविटी को देखने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं बच्चों, ध्यान से चेक करिए कि Neutralisation Reaction क्या होती है। कौन सी रिएक्शन बच्चों? Neutralisation Reaction क्या होती है, ध्यान से सुनिए। जब कोई एसिड, ध्यान से देखिए बच्चों, जब कोई एसिड बेस के साथ रिएक्ट करता है तो सॉल्ट और वाटर बनता है। इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? Neutralisation Reaction. ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। तो the reaction between the acid and base to give salt and water is known as neutralisation reaction. सबसे पहले बच्चों, ये आप एग्जामिनेशन के लिए, बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए डेफिनेशन वन मार्कर आ सकती है, इसको आप नोट कर लीजिए। The reaction between acid and base to give salt and water. Acid जब बेस के साथ रिएक्शन करता है तो सॉल्ट और वाटर बनता है। इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? Neutralisation Reaction. अब बच्चों देखो, न्यूट्रलाइजेशन नाम से पता चल रहा है न्यूट्रल कर रहा है, कोई एक दूसरे को क्या कर रहा है? न्यूट्रल कर रहा है। मतलब एसिड बेस के इफेक्ट को नलीफाई करेगा, बेस एसिड के इफेक्ट को नलीफाई करेगा। आइए इसको एक एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं। सबसे पहले ध्यान दे बच्चे, देखिए हमने लिया यहां पर सोडियम हाइड्रोक्साइड। थोड़ा रिएक्शन को बच्चों समझिएगा कि क्या रिएक्शन यहां पे चल रही है, ठीक है ना। चलो हम नेक्स्ट पेज पे इस रिएक्शन को आपको थोड़ा सा समझा देते हैं। यहां पे आइए बच्चों, देखिए आपने लिया सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि एक बेस है, सबको पता है, NaOH aqueous, ठीक है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का हमने एक्वस सॉल्यूशन लिया और एक्टिविटी भी मैं आपको समझा दूंगा, पहले आप रिएक्शन समझ लीजिए, ठीक है ना। और इसने रिएक्-, इसने रिएक्शन किया किसके साथ? एक एसिड हमने ले लिया यहाँ पर, let us से हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ओके बच्चों, सो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है? HCl aqueous. Okay students, now अब देखिए बच्चों, यहां पर प्रोडक्ट क्या बनेगा? यहां पे एक सॉल्ट बनेगा और साथ में क्या बनेगा? वाटर। अब देखिए कैसे आपको बनाना है सॉल्ट और वाटर, वो मैं आपको बताता हूं। जो आपका बेस है सोडियम हाइड्रोक्साइड, NaOH का नाम क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड, सबको पता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड एक बेस है, तो ये आपको कौन कौन से आयन देगा? जिन बच्चों को नहीं पता है प्लीज देख लें। ये आपको देगा बच्चों सोडियम आयन और हाइड्रोक्साइड आयन, ठीक है। Na plus को हम क्या बोलते हैं? सोडियम आयन। OH माइनस को हम क्या बोलते हैं? हाइड्रोक्साइड आयन, ठीक है बच्चों। ओके, नाउ अब जो HCl है वो आपको क्या क्या देगा? हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपको देगा बच्चों हाइड्रोजन आयन, आपको पता है एसिड में क्या होता है, हाइड्रोजन आयन होते हैं, H plus ion देगा और क्लोराइड आयन देगा, Cl minus ion देगा, ठीक है ना। ये चीज है। अब करना कुछ नहीं बच्चों, इसके कैटायन को इसके एनायन से जोड़ दीजिए आके, ये लीजिए इसका कैटायन इसके एनायन से जोड़ दीजिए, तो Na plus और Cl minus product क्या बनेगा सभी बच्चों को पता है, Na plus और Cl minus. बच्चों यहाँ प्रोडक्ट क्या बनेगा, ध्यान से चेक करिए, प्लस वन से माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, आंसर आ जाएगा आपके पास NaCl। ये लीजिए, सो यहां से बच्चों प्रोडक्ट बन गया NaCl। और सुनिए, NaCl के नीचे आपने क्या लिखना है, एक्वस लिखना है। क्यों? क्योंकि NaCl का एक्वस सॉल्यूशन यहां पर बनेगा, सोडियम क्लोराइड का एक्वस सॉल्यूशन। ठीक उसी तरीके से सोडियम क्लोराइड क्या होता है, नमक, नमक, टेबल सॉल्ट, ठीक। टेबल सॉल्ट को जैसा आप पानी में डिसॉल्व कर लेते हो ना, जैसा सॉल्यूशन बनता है वही सॉल्यूशन यहां पर बनेगा। और साथ में बच्चों इसी को हम क्या बोलेंगे, सॉल्ट। यही क्या हमारा सोडियम क्लोराइड क्या है, सॉल्ट बन गया। ये, ये लीजिए सोडियम क्लोराइड, ठीक है बच्चों, यही क्या आपका सॉल्ट है, ठीक, ये सॉल्ट बन गया। और साथ में बनना है क्या आपका वाटर। अब देखो वाटर कैसे बनता है, ये मजेदार चीज है और सीखने वाली चीज है, ध्यान से चेक करिए बच्चों। ये जो यहाँ पर H plus ion है, ध्यान से सुनिए, एसिड आपको क्या देगा, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। एसिड वाले पार्ट से आपको क्या मिलेगा, हाइड्रोजन आयन, और बेस वाले पार्ट से आपको क्या मिलेगा बच्चों, बेस वाले पार्ट से मिलेगा आपको हाइड्रोक्साइड आयन। तो ये H plus ion और हाइड्रोक्साइड आयन मिलके आपको क्या देंगे, ये आपको दे देंगे बच्चों क्या, वाटर। ठीक है बच्चों, अब देखिए एक खास बात मैं आपको बताता हूं, सभी बच्चे ध्यान दें, जिन बच्चों को नहीं पता है प्लीज ध्यान दें बच्चे। देखिए वाटर का फॉर्मूला होता है H2O, yes sir, water का फॉर्मूला होता है H2O। ठीक है बच्चों, तो ये जो H2O है ये याद रखिएगा S2O to तरीके, टू टाइप्स के आयंस में ब्रेक होगा। किसमें, याद रखिएगा ये क्या होता है, ये हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन से मिलकर बना होता है। ठीक है ना, H plus ion और OH माइनस आयन से मिलकर बना होता है। तो याद रखिए जब भी आपको, फिर से सुन लीजिए बच्चों ध्यान से, कितने हाइड्रोजन है यहाँ, टू हाइड्रोजन वन ऑक्सीजन। ठीक, तो यदि आपसे कोई बोले कि वाटर को आप करस्पॉन्डिंग आयंस में ब्रेक करो, मतलब आपसे कोई पूछ ले वाटर कौन कौन से आयन से मिलकर बना है, तो उसको बोलना कि भाई देखो वाटर बना है हाइड्रोजन आयन से और हाइड्रोक्साइड आयन से। ठीक, याद रखिएगा इस चीज को आपको बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखना है। यानी कि अगर आपको कहीं पर हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन अगर दिख रहा हो तो दोनों को जोड़ के वापस से आपको वाटर बना देना है। ठीक, तो ये देखिए एसिड पार्ट से आएगा हाइड्रोजन आयन और बेस वाले पार्ट से आएगा OH माइनस आयन। ठीक है बच्चों, ये दोनों आपस में कंबाइन हो जाएंगे और साथ में देंगे आपको क्या, वाटर देंगे। ये लीजिए वाटर मिल गया आपको लिक्विड फॉर्म में। ठीक है ना, बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बच्चों? इस तरीके से बना NaCl और एसिड वाले पार्ट से हाइड्रोजन आयन और बेस वाले पार्ट से हाइड्रोक्साइड आयन मिलके क्या बना दिया, वाटर बना दिया। ठीक है, इसीलिए बच्चों इसको Neutralisation Reaction बोलते हैं। कैसे, ध्यान से चेक करिए। आपको पता है कि वाटर क्या होता है, न्यूट्रल होता है, इतना तो सबको पता है। ठीक है, जो वाटर होता है आपका, जो प्योर वाटर होता है वो आपका न्यूट्रल होता है। ठीक है बच्चों, प्योर वाटर क्या होता है आपका, न्यूट्रल होता है। न्यूट्रल का मतलब ना तो ये एसिडिक है ना तो ये बेसिक है। ठीक, तो हुआ क्या, हुआ देखिए यही चीज, एक न्यूट्रल, एक न्यूट्रल कंपाउंड वाटर कैसे बना, तो जवाब है यहां एसिड वाले पार्ट से हाइड्रोजन आयन आया, हाइड्रोजन आयन ही, हाइड्रोजन आयन की वजह से ही कैरेक्टरिस्टिक कैसी होती है, एसिडिक, और हाइड्रोक्साइड आयन की वजह से कैरेक्टरिस्टिक कैसी होती है, किसी भाई कोई बेस अगर बेस है तो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक क्यों दिखा रहा है, हाइड्रोक्साइड आयन की वजह से। कोई एसिड अगर एसिड है तो वो एसिडिक कैरेक्टरिस्टिक क्यों दिखा रहा है, हाइड्रोजन आयन की वजह से। हाँ, अब दोनों आके बच्चों कंबाइन हो गए। ठीक, ये देखिए बेस से आ गया हाइड्रोक्साइड और एसिड से आ गया हाइड्रोजन आयन, दोनों आके आपस में कंबाइन होकर वाटर बना दिया। तो क्या करेगा ये, इसकी प्रॉपर्टीज को नलीफाई करेगा और ये इसकी प्रॉपर्टीज को नलीफाई करेगा, यानी कि ना तो अब जो बनेगा क्या बनेगा, वाटर बनेगा, H plus O H minus से क्या बनेगा आपका, वाटर बनेगा। अब जो बनेगा ना तो उसमें एसिडिक कैरेक्टरिस्टिक होगी ना तो उसमें बेसिक कैरेक्टरिस्टिक होगी, दोनों ने एक दूसरे को नलीफाई कर दिया। I think आपको बात समझ में आई होगी, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, Neutralisation Reaction बोलते हैं। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई बात, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक, तो चलिए इसको बैलेंस कर लेते हैं। क्या ये बैलेंस है पहले से? नो सर, ये बैलेंस तो नहीं है, बैलेंस है। टू हाइड्रोजन, यहां से two hydrogen, one oxygen, one oxygen, N A one, C L one. ठीक है बच्चों, तो ये चीज होती है। ओके स्टूडेंट्स, now अब देखो आपको एग्जाम में पूछ भी सकता है कि भाई ये बताओ कि ऐसा क्या होता है Neutralisation Reaction में कि इसको हम Neutralisation Reaction बोलते हैं, क्या मैकेनिज्म होता है। तो आप बोलोगे एसिड वाले पार्ट से हाइड्रोजन आयन आता है और बेस वाले पार्ट से हाइड्रोक्साइड आयन आता है, दोनों कंबाइन होकर आपस में। ठीक है, ये चीज आपको नीचे दिखानी पड़ेगी। ठीक है ना, हालांकि आपके NCERT में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन ये चीज आप दिखा दीजिएगा कि एसिड वाले पार्ट से आ गया हाइड्रोजन आयन और एक्वस लिख देना नीचे, एक्वस का मतलब है कि पानी तो है ही है, क्योंकि एसिड में भी पानी था, है ना, तो एक्वस मीडियम में ही वाटर वहां पे एज अ मीडियम है, एज अ सॉल्वेंट है, ठीक है, उसी में सारी रिएक्शन हो रही है। इनऑर्गेनिक में जितनी भी रिएक्शन होती है मीडियम वहां वाटर होता है, ठीक। तो एच प्लस आयन एक्वस और हाइड्रोक्साइड आयन, ठीक है, एक्वस आ रहा है, ठीक, कहां से ये आ रहा है, कहां से, एसिड से, ये लीजिए, ये आ रहा है एसिड से, और ये आ रहा है बच्चों कहां से, बेस से, ठीक। दोनों रिएक्शन करेंगे आपस में और आपको क्या मिलेगा, वाटर मिल जाएगा लिक्विड फॉर्म में, ये लीजिए, ठीक है बच्चों। तो यही Neutralisation Reaction में यही होता है, एसिड से H plus ion, base से हाइड्रोक्साइड आयन आके आपको क्या देता है, वाटर देता है। तो ये आपकी बैलेंस रिएक्शन है, यानी कि बच्चों हम बोल सकते हैं क्या कि Neutralisation Reaction क्या होती है, तो जवाब है कि Neutralisation Reaction वो रिएक्शन होती है जिस रिएक्शन में एसिड रिएक्ट करेगा किसके साथ, बेस के साथ, ठीक है, और आपको क्या देगा यहाँ पर, सॉल्ट देगा। ये देखिए सोडियम क्लोराइड सॉल्ट है, और साथ में आपको क्या मिलेगा, वाटर मिलेगा। साथ में क्या मिलेगा बच्चों, आपको वाटर मिलेगा। ये लीजिए, ये आपकी रिएक्शन हो गई है, ठीक है। अब आइए चलते हैं आपकी एक्टिविटी पे कि आपकी एक्टिविटी क्या कह रही है NCERT में। आइए लाइन बाय लाइन इसको हम पढ़ते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, और देखते हैं हमारी एक्टिविटी क्या कह रही है। लेकिन इसके पहले आपको एक चीज ध्यान देना है बच्चों, आपको याद रखना है फिनोफ्थलीन जो होता है, ठीक, फिनोफ्थलीन को शॉर्ट में मैं पीएच लिख रहा हूं अभी, ठीक है, लीजिए पूरा लिख देता हूं, फिनोफ्थलीन, ये लीजिए, ठीक है बच्चों। फिनोफ्थलीन जो होता है आपका वो एसिडिक और न्यूट्रल मीडियम में, I repeat ध्यान से सुन लीजिए, अगर आपका मीडियम कैसा है, एसिडिक है, ठीक, या आपका मीडियम कैसा है, न्यूट्रल है, ठीक है बच्चों, तो एसिडिक या न्यूट्रल मीडियम में ये कलरलेस होता है। कैसा होता है फिनोफ्थलीन, कलरलेस होता है, याद रखिएगा, ओके स्टूडेंट्स। और बेसिक, बेसिक मीडियम में, बेसिक मीडियम में फिनोफ्थलीन का कलर कैसा होता है, पिंक हो जाता है। इतनी बात आपको मैं रिवाइज जस्ट कराना चाहता था तो मैंने आपको करा दिया। ये लीजिए, ये कैसा हो जाएगा, पिंक हो जाएगा। फिर से ध्यान दें, फिनोफ्थलीन एक इंडिकेटर है, एक सिंथेटिक इंडिकेटर है, मैन मेड इंडिकेटर है, इंसानों ने इसको बनाया है, ठीक है बच्चों। तो ये एसिडिक और न्यूट्रल मीडियम में तो कलरलेस रहता है, लेकिन बेसिक मीडियम में क्या होता है, पिंक हो जाता है। इतना याद है आपको। अब आ जाइए बच्चों, कुछ और बातें सुनिए पहले इस एक्टिविटी को करने से पहले। देखिए बच्चों, कोई मीडियम बेसिक कब होता है, याद रखिएगा, कुछ कॉन्सेप्ट बहुत बहुत अच्छी तरीके से पहले आप अपने क्लियर कर लीजिए। कोई मीडियम बेसिक कब होता है, चलिए मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड पे ही समझाता हूं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, यहां पे आ जाओ बच्चों। देखिए कोई मीडियम बेसिक मीडियम कब होता है, ठीक है, कोई मीडियम बेसिक मीडियम कब होता है, when the medium is basic. बच्चों बेसिक मीडियम आपका तब होगा, देखो बेसिक मीडियम करने के लिए कौन जिम्मेदार होता है, तो जवाब है हाइड्रोक्साइड आयन। कौन जिम्मेदार होता है, हाइड्रोक्साइड आयन। हाइड्रोक्साइड आयन क्या होते हैं, OH माइनस, ठीक, हाइड्रोक्साइड आयन, ठीक। और कोई मीडियम एसिडिक तब होगा, मतलब अब कब होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप ये समझो कि एसिडिक मीडियम करने के लिए कौन जिम्मेदार होगा, हाइड्रोजन आयन, ठीक है बच्चों। अब सुनिए, यदि किसी सॉल्यूशन में, कोई सॉल्यूशन है, ठीक, कॉपी में नोट लगाएंगे बच्चे, कोई सॉल्यूशन है, उस सॉल्यूशन में अगर बच्चों हाइड्रोजन आयन की जो कॉन्सेंट्रेशन है, अब ये कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है पर यूनिट वॉल्यूम में, बच्चों कॉन्सेंट्रेशन का मतलब समझ लो, वन यूनिट वॉल्यूम ले लो, ठीक, ये सॉल्यूशन है, ये कोई सॉल्यूशन है, और इस सॉल्यूशन में वन यूनिट वॉल्यूम लेना है आपको, वन यूनिट वॉल्यूम सपोज आपने ले लिया वन मिलीलीटर ले लिया, या आपने वन लीटर ले लिया, कुछ भी ले लिया, ठीक, तो वन यूनिट वॉल्यूम में कितने हाइड्रोक्साइड आयन है, यही क्या उसकी कॉन्सेंट्रेशन है, ऐसे आप समझ लो, ठीक है।
वन यूनिट वॉल्यूम में कितने हाइड्रोक्साइड आयन है, यही क्या है, उसकी कॉन्सेंट्रेशन है, ठीक। किसकी कॉन्सेंट्रेशन, हाइड्रोक्साइड आयन की कॉन्सेंट्रेशन। कॉन्सेंट्रेशन से हमारा मतलब ये होता है कि वन यूनिट वॉल्यूम ले लो सॉल्यूशन का और उसमें जाके देख लो भैया कितने हाइड्रोक्साइड आयन है, ठीक। इसी तरीके से अगर हम एसिडिक सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन के बारे में बात करेंगे तो यहां पर भी सॉल्यूशन में वन यूनिट वॉल्यूम ले लो और जाके चेक कर लो कि वहां पर कितने हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट है। यदि वन यूनिट, जैसे हम आपको एग्जांपल दिखाएं, डायग्राम बना के दिखाते हैं हम आपको। मान लो बच्चों ये एक सॉल्यूशन है, ऐसे नहीं समझ में आएगा, देखिए ये एक सॉल्यूशन है, ठीक। अब मान लो यहां पर O H minus, O H minus, O H minus, ये जस्ट एग्जाम्पल दे रहा हूं, यहाँ फोर ओ एच माइनस है, ठीक। और ये वाला सॉल्यूशन है, वॉल्यूम दोनों का सेम है, लेकिन इसमें ओनली टू हाइड्रोक्साइड आयन है। ये लीजिए, अब बताइए किसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है। वॉल्यूम दोनों का सेम कर दिया, सपोज वन लीटर वन लीटर, ठीक है, जस्ट एग्जांपल बता रहा हूं। वन लीटर वन लीटर सॉल्यूशन में हाइड्रोक्साइड आयन की कॉन्सेंट्रेशन कहां है, तो पहले वाले सॉल्यूशन में, ये लीजिए, ठीक। अब यहां पे देखिए जरा, एसिडिक मीडियम है बच्चों अगर कहीं पर, ठीक, मान लीजिए टू एसिडिक मीडियम मैंने आपको दिखा दिए, ये देखिए ये एक एसिडिक मीडियम है, मतलब एक एसिडिक सॉल्यूशन है ये, ठीक है। अब मान लो यहाँ पे फोर हाइड्रोजन आयन है, वन टू थ्री फोर, दोनों का वॉल्यूम मैंने सेम कर दिया, ठीक, और लेकिन यहां पर ओनली टू हाइड्रोजन आयन है, ये लीजिए। अब बताइए कौन सा, कौन सा एसिडिक मीडियम या कौन सा एसिडिक सॉल्यूशन ऐसा है जहां पर हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, तो जवाब है जितना वॉल्यूम यहां लिया उतना ही वॉल्यूम यहां लिया, ठीक, लेकिन यहां पर हाइड्रोजन आयन की संख्या ज्यादा है तो यहां पे कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हो जाएगी। समझ में आ गया, इसकी कॉन्सेंट्रेशन इससे क्या है ज्यादा, तो ये कॉन्सेंट्रेशन आपको समझ में आ गया। अब देखिए होता क्या है, होता ये बच्चों कभी-कभी सॉल्यूशन में दोनों प्रेजेंट होते हैं, मतलब हाइड्रोक्साइड आयन भी प्रेजेंट होता है और H प्लस आयन भी प्रेजेंट होता है, तब दोनों में टग ऑफ वॉर होता है। दिखाता हूं मैं आपको डायग्राम की हेल्प से। यहां पे देखिए बच्चों, ठीक, ये देखिए, पहले आप डायग्राम से समझ लो। देखो बच्चों ये कोई सॉल्यूशन है, यस सर। अब इस सॉल्यूशन में हाइड्रोक्साइड आयन भी है, O H minus, O H minus, O H minus, O H minus, ठीक है, और मान लो यहाँ पे टू एच प्लस आयन है, लो, ठीक है। अब देखिए यहाँ हाइड्रोजन आयन भी प्रेजेंट है और हाइड्रोक्साइड आयन भी प्रेजेंट है। हाइड्रोक्साइड आयन होगा, आया होगा बेस की वजह से, आपने कोई बेस डाला होगा इसमें, और एच प्लस आयन होगा, आया होगा एसिड की वजह से, ठीक। अब दोनों में कंपटीशन होगा, जीतेगा कौन, कौन डोमिनेट करेगा, जाके देखो, हाइड्रोक्साइड जीत जाएगा। अभी अभी मैंने आपको बताया था आज की ही क्लास में कि ये जो हाइड्रोक्साइड आयन होता है, ये देखिए OH माइनस, ये H प्लस के साथ मिलकर आपको क्या देता है, वाटर देता है। ये बात मैंने आपको बताई थी, ठीक है। इसी को हम क्या बोलते हैं, Neutralisation Reaction. तो होगा क्या, ये वाला हाइड्रोक्साइड ये वाले H प्लस को खा जाएगा, वाटर बना देगा, ठीक। तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए, ठीक। ये वाला हाइड्रोक्साइड ये वाले H प्लस को खा जाएगा, ठीक, दोनों ने क्या बना दिया, वाटर बना दिया, और वाटर होता है न्यूट्रल। अब बचा क्या, रिजल्टेंट जाके देखिए क्या बचा, रिजल्टेंट में टू हाइड्रोक्साइड आयन आपके पास बच गए हैं, ठीक। यानी कि यदि हाइड्रोक्साइड की कॉन्सेंट, यदि हाइड्रोक्साइड के number of ions hydrogen ion से ग्रेटर होते हैं तो रिजल्टेंट क्या आता है, बेसिक।
बच्चों ये इसको खा गया वाटर बन गया, ये इसको खा गया वाटर बन गया, बचा क्या? टू हाइड्रोक्साइड। और हाइड्रोक्साइड आयन की वजह से सॉल्यूशन कैसा होता है? बेसिक होता है। तो ये सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा? बेसिक हो जाएगा। ये सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा? बेसिक हो जाएगा। यानी कि बच्चों बेसिक मीडियम तब होता है जब हाइड्रोक्साइड आयन की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो हाइड्रोजन आयन से क्या होती है? ग्रेटर होती है। ठीक, ये हो गया सॉल्यूशन बेसिक। अब आइए हम आपको दूसरा सिनेरियो दिखाते हैं। यहाँ पे ये कोई सॉल्यूशन है हमारे पास, ठीक है बच्चों, और इस सॉल्यूशन में let us से कि हमारे पास फोर हाइड्रोजन आयन है, वन टू थ्री फोर, ये लीजिए, होते तो बहुत सारे हैं, फोर फोर के एग्जांपल से मैं आपको समझा रहा हूं। और मान लीजिए बच्चों यहाँ टू हाइड्रोक्साइड आयन है, ये लीजिए O H minus, O H minus, होगा क्या? ये वाला हाइड्रोजन आयन इस OH माइनस के साथ मिलकर वाटर बना देगा और वाटर न्यूट्रल होता है, ठीक। ये वाला H plus इस OH माइनस के साथ मिलकर वाटर बना देगा, वाटर न्यूट्रल होता है। बचा क्या? टू एच प्लस आयन। तो रिजल्टेंट में क्या बचा? आखिरी में आपको क्या बचा? लास्ट में फाइनली H plus ion बचा। यानी कि बच्चों यहां पर एसिडिक मीडियम तब होगा, ध्यान रखिएगा, एसिडिक मीडियम तब होगा जब हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन OH माइनस से क्या होगी? ज्यादा होगी। ठीक है बच्चों, जब हाइड्रोजन आयन के नंबर्स दिए गए वॉल्यूम में हाइड्रोजन आयन के नंबर्स हाइड्रोक्साइड आयन से अगर ज्यादा होंगे तो आपका सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा? एसिडिक हो जाएगा। ठीक है बच्चों, और न्यूट्रल कब होता है? न्यूट्रल कब होता है मीडियम? ये लीजिए, ये बेसिक हो गया, वो एसिडिक हो गया, ठीक, और ये बेसिक है, बेसिक है ये, और ये कैसा है? ये आपका एसिडिक है। ठीक है बच्चों, और न्यूट्रल कब होता है? यहां पे आ जाइए, न्यूट्रल तब होगा बच्चों, न्यूट्रल सॉल्यूशन तब होगा, न्यूट्रल तब होगा जब, न्यूट्रल तब होगा जब जितने H plus ion है, मान लो वन टू थ्री फोर, ठीक, जितने H plus ion है उतने ही अगर हाइड्रोक्साइड आयन हो गए, OH माइनस, ये लीजिए OH माइनस, OH माइनस, ये लीजिए, ये इसको खा जाएगा वाटर बना देगा, ये सॉरी ये वाला इसको खा जाएगा वाटर बना देगा, ये इसको, और समझ गए आप, ये इसको, ठीक। तो ये हो गया न्यूट्रल सॉल्यूशन। न्यूट्रल सॉल्यूशन कब होता है? जब हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन हाइड्रोक्साइड आयन की कॉन्सेंट्रेशन के इक्वल होती है। ओके स्टूडेंट्स, बात इतनी समझ में आ गई है, ठीक है। अब आइए हम अपनी एक्टिविटी पे आते हैं, इतने कॉन्सेप्ट अपने क्लियर करने के बाद। ठीक है बच्चों, आ जाइए। देखिए क्या कहता है आपसे, कहता है take two M L of dilute sodium hydroxide. तो मान लो ये, हालांकि ये बहुत ज्यादा सोडियम हाइड्रोक्साइड हमने ले लिया है, टू एम एल लेने के लिए उसने बोला है, कोई बात नहीं है, ठीक है। चलो मान लो हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड ले लिया है टू एम एल, ठीक, in a test tube and add two drops of phenolphthalein in the solution. बच्चों इसमें हमने क्या करना है, इसमें हमने फिनोफ्थलीन डालना है। क्या डालना है इसमें हमने, शॉर्ट में लिख दे रहा हूं फिनोफ्थलीन। जब इसमें आप टू ड्रॉप ऑफ फिनोफ्थलीन डालोगे क्या होगा बताओ? आपने क्या लिया था, सोडियम हाइड्रोक्साइड लिया था, यस सर। ये क्या था, ये क्या था, ये सॉल्यूशन क्या था, सोडियम हाइड्रोक्साइड था, ओनली सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब बताओ पानी तो होगा ही, पानी तो होगा भैया, सुन लो, पानी होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का हम सॉल्यूशन पानी के साथ ही बनाते हैं, ठीक, तो पानी तो होगा, छोड़ो उसको। अब बात मैं ये कर रहा हूं कि यहां अगर सोडियम हाइड्रोक्साइड का एक्वस सॉल्यूशन है, मतलब पानी मौजूद है, तो ये मुझे बताइए कि यहां पर आपको कौन कौन से आयन मिलेंगे। ये लीजिए, यहां पर आपको मिलेगा Na plus ion, ठीक, और OH माइनस आयन, ठीक, स्टार्टिंग में जैसे ही आप फिनोफ्थलीन डालोगे तो यहां क्योंकि सोडियम हाइड्रोक्साइड आयन है, हाइड्रोजन आयन तो है ही नहीं यहाँ, क्योंकि अभी कोई एसिड डाला नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर अभी क्या हो रहा है, हाइड्रोजन आयन कितने हैं, जीरो हैं, हाइड्रोजन आयन जीरो है स्टार्टिंग में, ठीक। यानी कि हाइड्रोक्साइड आयन की जो संख्या है वो हाइड्रोजन आयन से ग्रेटर है, ठीक। तो भैया सॉल्यूशन कैसा हो गया, बेसिक हो गया, ये लो। अब सॉल्यूशन अगर बेसिक हो गया, ठीक है, क्योंकि हाइड्रोजन आयन ज्यादा है, sorry hydroxide ion, hydrogen ion, hydrogen ion तो है ही नहीं, एसिड की वजह से हाइड्रोजन आयन होता है, कोई एसिड ही नहीं डाला अभी, ठीक है, बेस है, ठीक। तो जैसे ही फिनोफ्थलीन डालोगे आप इसमें कलर कैसा आएगा, फिनोफ्थलीन का कलर बेसिक मीडियम में कैसा होता है, पिंक होता है, ठीक है बच्चों। तो ये देखिए आपका कलर कैसा आ जाएगा, आपका पिंक कलर आ जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। लीजिए ये स्टार्टिंग में पिंक हो गया, ठीक, स्टार्टिंग में पिंक हो गया। अब देखते हैं क्या करना है। कह रहा है what is the colour of the solution, solution का कलर क्या हो गया, तो हमने आंसर किया कि भैया सॉल्यूशन का कलर क्या हो गया स्टार्टिंग में पिंक, जब आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड में फिनोफ्थलीन डाला। कह रहा है add dilute HCl solution to the above solution drop by drop. अब बच्चों ध्यान से जरा चेक करो, कह रहा है कि इस सॉल्यूशन में ऊपर से ड्रॉप बाय ड्रॉप HCl डाल दो, ठीक है। क्या डालोगे इसमें, हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल दीजिए। चलिए भाई देखते हैं क्या होता है। यहां से आइए और इस सॉल्यूशन में ड्रॉप बाय ड्रॉप HCl डालिए। जब आप ऐसा करोगे तो क्या होगा सोचो, HCl आपको क्या देगा, HCl आपको देगा हाइड्रोजन आयन, ठीक है। तो इसमें हाइड्रोक्साइड आयन तो पहले से ही थे और ऊपर से H plus ion कौन दे रहा है, एसिड दे रहा है, ठीक है। OH माइनस किसकी वजह से थे, सोडियम हाइड्रोक्साइड की वजह से। ऊपर से आप HCl डाल रहे हो तो H plus ion मिल रहा है, दोनों में टग ऑफ वॉर होगा, ठीक। थोड़ी देर के बाद क्या होगा, स्टार्टिंग में तो क्या होगा, स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में क्या होगा बच्चों, ध्यान से चेक करिए, स्टार्टिंग में क्या होगा, स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में क्या होगा कि हाइड्रोक्साइड के जो नंबर्स हैं वो H plus से ज्यादा हैं, लेकिन जैसे जैसे एसिड आप डालते रहोगे, डालते रहोगे, डालते रहोगे, थोड़ी देर के बाद क्या होगा, जितने हाइड्रोक्साइड आयन हैं उतने ही, उतने ही हाइड्रोजन आयन हो जाएंगे, क्योंकि हाइड्रोजन आयन का सोर्स क्या है, HCl है, और सिस्टम न्यूट्रल हो जाएगा। मानते हो कि नहीं हो, मानते हो भाई, जितने हाइड्रोक्साइड आयन प्रेजेंट होंगे NaOH की वजह से उतने ही H plus ion बाहर से आ जाएंगे, दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, नलीफाई कर देंगे, यानी कि जितने हाइड्रोक्साइड आयन होंगे उतने ही H plus होंगे, उतने ही वाटर के मॉलिक्यूल बन जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि ये OH माइनस और H plus की वजह से, ये देखिए OH माइनस और H plus की आयन की वजह से क्या बनती है आपकी, वाटर बनता है, ठीक है ना। ये लीजिए, तो जैसे ही ऐसा होगा, ये देखिए जैसे ही ऐसा होगा मीडियम क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। मीडियम क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है बच्चों। ये लीजिए मीडियम क्या हो जाएगा, मीडियम न्यूट्रल हो जाएगा। और जैसे ही मीडियम न्यूट्रल होगा बच्चों, ठीक है, जैसे ही मीडियम न्यूट्रल होगा, फिनोफ्थलीन की वजह से जो पिंक कलर था वो चला जाएगा, क्योंकि न्यूट्रल मीडियम में फिनोफ्थलीन कलरलेस हो जाता है, ठीक। तो वही वो कह रहा है, कह रहा है इस, जब आप HCl drop by drop add कर रहे हो, कह रहा है is there any colour change for the reaction mixture, yes yes. फिर से सॉल्यूशन कैसा हो जाता है, कलरलेस, कलरलेस। फिर से सॉल्यूशन कैसा हो जाता है बच्चों, कलरलेस हो जाता है। ओके स्टूडेंट्स, फिर से सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा आपका, ये लीजिए कलरलेस हो गया। क्यों कलरलेस हो गया? क्योंकि अब ये कैसा हो गया? न्यूट्रल हो गया। क्यों न्यूट्रल हो गया? क्योंकि H प्लस आयन बाहर से आ रहा है और अंदर OH माइनस के साथ मिलके भैया दोनों के नंबर्स क्या हो गए होंगे? इक्वल हो गए होंगे और दोनों ने एक दूसरे को नलीफाई करके वाटर बना दिया होगा, मीडियम न्यूट्रल हो गया। ठीक, कह रहा why did the colour of phenolphthalein changes after the addition of an acid. Acid add करने के बाद वापस से सॉल्यूशन का कलर क्यों चेंज होता है, यानी कि पिंक से वापस क्यों कलरलेस हो जाता है? रीजन मैंने आपको बता दिया, because H plus ion is equal to OH minus. H plus की कॉन्सेंट्रेशन OH माइनस के इक्वल हो जाती है, दोनों एक दूसरे को नलीफाई करके वाटर बना देते हैं, मीडियम न्यूट्रल हो जाता है, इसलिए कलरलेस हो जाता है सॉल्यूशन वापस से। अब सुनिए, अब आगे की कहानी देखिए जरा, अब आगे क्या होता है बच्चों। आगे कह रहा है कि now add a few drops of NaOH to the above mixture. हम्म, अब बच्चों HCl का डालना बंद कर दो, आप ऊपर से HCl को स्टॉप कर दो, ठीक। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बंद कर दीजिए, ये लीजिए, और NaOH के वापस से NaOH एक्स्ट्रा ऐड करिए, ठीक है। अब जब आप वापस से NaOH ऐड करोगे, ये लीजिए, वापस से जब आप सोडियम हाइड्रोक्साइड लेके आओगे बच्चों NaOH, तो अब बताओ क्या होगा। ऊपर से अब आप सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल रहे हो तो अब क्या होगा सोचो, अब एसिड तो रहा नहीं, एसिड तो डाल नहीं रहे हो, और OH माइनस H प्लस के इक्वल था, अब आप OH माइनस एक्स्ट्रा लेके आ रहे हो, तो बच्चों सोडियम हाइड्रोक्साइड की वजह से एक्स्ट्रा OH माइनस लेके आ रहे हो, थोड़ी देर के बाद क्या होगा, OH माइनस की जो कॉन्सेंट्रेशन है थोड़ी देर के बाद तो बात छोड़िए, जैसे ही एक ड्रॉप डालोगे ना NaOH, तुरंत ये हो जाएगा क्या, हाइड्रोक्साइड आयन की जो कॉन्सेंट्रेशन है H प्लस से ज्यादा हो जाएगी और कलर फिर से पिंक आ जाएगा, क्योंकि अब कौन डोमिनेट कर रहा है, हाइड्रोक्साइड आयन, तो कलर फिर से कैसा हो जाएगा, पिंक हो जाएगा, क्योंकि वापस से मीडियम कैसा हो गया, बेसिक हो गया। इन्होंने हमसे यही पूछा है, कह रहे हैं now add a few drops of NaOH to the above mixture. ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से भैया, ऐसा करने से क्या होगा, हाइड्रोक्साइड की कंसंट्रेशन H प्लस आयन से ज्यादा हो जाएगी और मीडियम फिर से कैसा हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा। और यदि मीडियम बेसिक हो गया तो does the pink colour of the phenolphthalein appear, yes sir, फिर से, फिर से क्या होगा, फिनोफ्थलीन का पिंक कलर आ जाएगा, फिनोफ्थलीन इंडिकेटर की वजह से बेसिक मीडियम में पिंक कलर आ जाएगा। कह रहा what do you think this has happen, क्यों होता है ऐसा भैया, पूरा समझा दिया क्यों होता है ऐसा। अब आप अपने शब्दों में इस एक्टिविटी को लिख सकते हो। ओके, नाउ कह रहा है in the above activity we have observed that the effect of a base is nullified by an acid and vice versa. ठीक, इस रिएक्शन में बेस का इफेक्ट एसिड के द्वारा और एसिड का इफेक्ट वाइस वर्सा का मतलब बेस का इफेक्ट एसिड के द्वारा नलीफाई कर दिया गया और एसिड का इफेक्ट बेस के द्वारा नलीफाई कर दिया गया और वाटर बन गया, ठीक है ना। कह रहा है कि this the reaction taking place is written, reaction मैंने आपको करके दिखाई थी, NaOH aqueous plus HCl aqueous gives NaCl aqueous और प्लस वाटर लिक्विड। कह रहा है the reaction between the acid and base to give a salt and water is known as neutralisation reaction. In general neutralisation reaction can be written as, generally आप ऐसे लिख सकते हो base plus acid gives salt and water. तो आई थिंक बच्चों ये आपका कंप्लीट हो गया होगा, प्लीज नोट कर लीजिए।